नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों, बच्चों, आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। आज मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ भारतीय काव्यशास्त्र की एक ट्रिक की वीडियो लेकर। ट्रिक की वीडियो जिसको हम आजकल सारी चीज़ों में ट्रिक लगाते हैं, यहाँ भी ट्रिक लगाई क्योंकि काव्यशास्त्र की चीज़ें याद रखना बड़ा मुश्किल होता है। काफ़ी बच्चों की डिमांड थी ये। तो चलिए आगे बढ़ें। इस वीडियो को बनाने में हमने बहुत समय लगाया है और उससे बनी है। आज अभी थोड़ा स्वास्थ्य में सुधार हो रहा है तो मैं ये वीडियो बनाने की थोड़ी सी हिम्मत कर रही हूँ आप लोगों के लिए। यदि हम भारतीय काव्यशास्त्र को मुख्यतः ले तो छः भागों में बांटा है उसको। यदि पहले भाग की हम बात करते हैं तो वो है हमारा रस संप्रदाय, रस संप्रदाय, दूसरा अलंकार संप्रदाय, तीसरा रीति या गुण संप्रदाय जिसको कहते हैं, चौथा वक्रोक्ति संप्रदाय और पांचवा है ध्वनि संप्रदाय और छठा है औचित्य संप्रदाय। मुख्यतः छह संप्रदाय है। अलग अलग आचार्यों ने इसकी परिभाषा या विमोचन किया है और इसके बाद के जो कुछ ऐसे हैं जो अलग अलग आचार्यों ने सिद्धांत भी दिए हैं, उन्हीं को हमने एक अलग अलग ट्रिक के रूप में बताया ताकि आप उसको अच्छे से याद करो। इससे पहले आगे बढ़ें, जो नए बंधु आए हों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर अवश्य कर दें ताकि सबका भला हो जाए, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं रस संप्रदाय की। आपको भी पता है यदि संप्रदाय में बात करें तो सबसे पहले रस संप्रदाय आता है और यदि रस संप्रदाय आता है तो बहुत सारे बच्चों को इस चीज़ का पता है कि रस संप्रदाय किसने दिया है। ये आ, हमारे मुख्य आचार्य थे भरतमुनि, भरतमुनि आचार्य थे, रस संप्रदाय उन्हीं की देन है। कई बार ये भी आ जाता है कि रस संप्रदाय भरतमुनि ने किसमें दिया, उनकी पुस्तक थी नाट्य शास्त्र जिसमें उन्होंने दिया रस संप्रदाय। और भरतमुनि का समय जो है द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व, बीसी बिफोर क्राइसिस बोलते हैं जिसको इंग्लिश में, हम हिंदी में याद रखें द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व, यानी कि शताब्दी शुरू होने से 200 साल पहले की बात है। अब यहाँ पर भरत मुनि की ट्रिक हमने एक छोटे से उसमें बनाई है। भारत मुनि का ये देखिए, वैसे थोड़ा सा अंग्रेजी का सहारा लिया है हमने यहाँ पे, क्योंकि ट्रिक बनाने के लिए हम जिस तरह भी बन जाए हमें याद रहनी चाहिए, मुख्य बात तो हमारे लिए ये है। अब भारत मुनि का हमने भारत का जो है नाट्य शास्त्र उनकी रचना, तीनों चीज़ यहाँ पे आ रही है। पहला भारत मुनि, भरत मुनि आ गया, फिर नाट्य शास्त्र आ गया, फिर रस आ गया। तो यहाँ पर भरत मुनि का हमने बी लिया, नाट्य शास्त्र का एन लिया और रस का रस पूरा हो गया। तो आप इसको अगर बनारस याद कर लोगे, बनारस तो याद रहेगा, बहुत प्राचीन शहर है और उसको हम अच्छे से याद रखते हैं। बाहर प्राचीन शहर बनारस है और भरत मुनि भी सबसे प्राचीन है। इस प्रकार करके हम इसको याद कर लेंगे। तो उम्मीद है कि आप शायद अब नाट्यशास्त्र, भरतमुनि और रस कभी नहीं भूलोगे, बनारस के नाम से आपको याद रहेगा। उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। आगे बढ़िए, अगली ट्रिक भी इसी तरह की है और वो भी आपको पसंद आएगी। चलिए आगे देखते हैं अगला कौन सा है हमारा। अब देखिए अपना अगला जो संप्रदाय है वो अलंकार संप्रदाय। अलंकार संप्रदाय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, अक्सर बच्चों को याद नहीं रहते। यदि हम इस संप्रदाय की बात करें तो इस अलंकार संप्रदाय को देने वाले जो थे भामह थे। इन्होंने अलंकार संप्रदाय सबसे पहले दिया था। छठी शताब्दी पूर्वार्ध में इनका जन्म हुआ था। उसके बाद दूसरे आचार्य का नाम आता है दंडी, जो सातवीं शताब्दी के थे। फिर उद्भट का आता है जो आठवीं शताब्दी के थे, और फिर रुद्रट का आता है। डिटेल मैंने इसमें पढ़ा रखी है आपको, जो भारतीय काव्य शास्त्र की और दूसरी वीडियो है आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से देख सकते हैं आप, उसमें आप क्लिक करोगे वीडियो सारी आ जाएगी। तो अब शॉर्ट ट्रिक इसकी हमने ऐसे बनाई है, देखिए पहले हमने भामह लिया, फिर दंडी लिया, फिर उद्भट लिया और फिर रुद्रट लिया। तो अब हमने भामह का बी एच ए ले लिया क्योंकि ये प्रणेता थे और मुख्य आचार्य थे अलंकार संप्रदाय का सबसे पहले देने वाले, तो इनका बी एच ए दिया हमने। फिर दंडी, और आप ये देखिए पहले भामह थे फिर दंडी थे, ये क्रमबद्ध है, पहले छठी शताब्दी, फिर सातवीं, फिर आठवीं और फिर नौवीं। ये कई बार शताब्दी में भी पूछ लिया जाता है, कई बार सीक्वेंस में लगाना पूछ लिया जाता है, कौन पहले हुआ था कौन बाद में हुआ था, उसमें भी आपके काम आएगा। और इसको अगर बना के देखें तो हमने बहादुर बना दिया यहाँ पे, बी एच ए छोटा इसलिए बनाया क्योंकि एक आचार्य डी से एक आचार्य यू से एक और बहादुर। बहादुर आपको याद रहेगा क्योंकि देखिए अलंकार जो है वो क्या करता है, वो काव्य को सुसज्जित करता है और बहादुर लोग होते हैं वो परिवार को सुसज्जित करते हैं, तो आपको ये ट्रिक याद रह जाएगी। तो इस प्रकार हमारे इसके अलंकार संप्रदाय की ये ट्रिक थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब अगला देख लेते हैं तीसरा संप्रदाय कौन सा है हमारा। अलंकार संप्रदाय के बाद तीसरे संप्रदाय की बात आती है। यहाँ मैंने छोटी छोटी एक पिक्चर भी डाली हुई है कुछ, जिससे जो है आपको थोड़ा सा और याद रह जाए ये चीज़। अब यहाँ पर रीति संप्रदाय की यदि हम बात करें तो रीति संप्रदाय के दाता के रूप में यदि नाम आता है तो वो तो हमें पता है वामन का आता है। रीति संप्रदाय देन किसकी है? आचार्य वामन की। उन्होंने रीति संप्रदाय दिया था सबसे पहले आठवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, यानी कि आठवीं शताब्दी जब उतर रही थी, खत्म होने वाली थी, उस समय इनका जन्म हुआ था, तब के है ये, जिन्होंने अपने इनकी रचना है काव्य अलंकार सूत्र, जिसमें इन्होंने रीति संप्रदाय को स्पष्ट शब्दों में रीति को काव्य की आत्मा मानना है। कई बार यही लाइन पूछ ली जाती है, रीति को काव्य की आत्मा किसमें मान, किसने माना है? आचार्य वामन ने। अब यहाँ पर इनकी शॉर्ट ट्रिक भी हमने ली, और ये भगवान, वैसे तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ अगर कोई यूँ कहे कि भाई यहाँ भगवान की फोटो क्यों लगा दी, मेरा उद्देश्य सिर्फ वामन दिखाना, वामन भगवान जी है और वामन जी को हम याद रखें, आचार्य थे वो भी हमारे आदरणीय हैं। तो वामन रीति और संप्रदाय उनका है। तो हमने इसको बनाने के लिए हमने लिया वार या वारिस कर लीजिए आप। वार का मतलब तो वामन का वी ए आ गया और रीति का र आ गया, तो इससे याद रह जाएगा वार। और वारिस से मतलब कि रस का हमने संप्रदाय का करके ले लिया, रीति का आर आई आ गया। ये अच्छे से जिस बच्चे को जो भी चीज़ याद रहे वो जो वो याद रख सकता है। अब यहाँ पर आप ये इसको याद रखने कैसे करोगे आप, अगर वार को लेके याद रखोगे तो ऐसे करोगे कि भगवान वामन ने जो ना राक्षसों पे वार किया था और राजा बलि को अपने पैर के एक ही बार से जो है ना पाताल में पहुंचा दिया था। अगर वारिस करोगे तो इसको आप देख सकते हो कि भगवान ने कहा था कि आप अपने वारिस सारे पाताल में जाके रहो और अपने वारिसों को भी वहां ले जाओ, उसको बलि को कहा था। तो इस प्रकार करके आप दोनों ट्रिक याद कर सकते हो, भगवान वामन और बलि के साथ लगा के। तो ये था हमारा रीति संप्रदाय तीसरा। अब आगे चलिए, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा ये भी। तो इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, एक बार फिर यही है कि हमारे जो बंधु है वो पूरी वीडियो नहीं देखते, दो दो चार चार मिनट देख के आगे पीछे कर देते हैं। कृपया करके उसको पूरी देख लो भाई, क्योंकि ये एक एक ट्रिक बनाने में बड़ा समय लगता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम, अगली देखते हैं हमारी क्या है। आगे है अगला संप्रदाय है हमारा वक्रोक्ति संप्रदाय। अब वक्रोक्ति संप्रदाय के बारे में कई बार ये पूछ लिया जाता है किसने दिया है, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि कौन सी रचना थी, या कई बार ये पूछ जाता है इसके आचार्य कौन है। अब यदि वक्रोक्ति संप्रदाय की बात करें तो आचार्य कुंतक ने दिया था, जिनका समय जो था वो दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में था, यानी कि जब दसवीं शताब्दी उत्तरायण की तरफ थी। अब इनकी वक्रोक्ति जीवितम रचना है, इनकी वक्रोक्ति जीवितम, इसमें इन्होंने वक्रोक्ति सिद्धांत दिया था और वक्तो वक्रोक्ति को इन्होंने कहा काव्य की आत्मा है, यानी कि काव्य को जीवित रखती है ये वो वक्रोक्ति होती है। अब इसकी शॉर्ट ट्रिक हमने कैसे दी? अब यहाँ पर पौराणिक कथाएं तो हम सब जानते हैं, महाभारत की भी जानते हैं, रामायण की भी जानते हैं। तो यहाँ पर जो है ना कुंतक और वक्रोक्ति दोनों चीज़ देखनी है हमें। तो हमने इसको एक लाइन में ले लिया, कुंतकों को, कुंतक हमने कुंती बना दिया, आदरणीय पांडवों की माता जी थी कुंती, उनका नाम ले लिया हमने। वक्र मतलब टेढ़ा होता है वैसे। कुंती ने वक्र दृष्टि से बचने के लिए कर्ण को बहाया। कर्ण को तो आप सारे जानते हैं, कहते हैं कि कुंती कुमारी थी तभी भगवान सूर्य ने उनको वरदान स्वरूप कर्ण दिया था। लेकिन कुंती अपने पास रखती तो समाज की वक्र दृष्टि होती, तो कुंती ने सामाजिक भय से जो है ना तालाब में बहा दिया था, जिसका स्टोरी तो आपको पता ही है। तो इस प्रकार एक लाइन के रूप में हमने इस ट्रिक को याद कर लिया, कुंती और वक्र। यहाँ पर दोनों चीज़ें रख के कुंती से, कुंतक से हमने कुंती को तो हम सभी जानते हैं भारतीय, तो हमें कुंतक जी याद रहेंगे और वक्र वक्रोक्ति याद रहेगा। तो इस प्रकार एक लाइन के माध्यम से इसकी ट्रिक का उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी और आपको याद भी रहेगी, क्योंकि अभी हमने पिछले कोरोना काल में महाभारत रामायण खूब देखे हैं, तो अभी ताज़ा ताज़ा याद है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं अगला कौन सी है हमारा संप्रदाय। अगला है हमारा ध्वनि संप्रदाय। यदि हम बात करें तो इसके जो दाता थे, अभी भी मैंने जैसे बात की आनंदवर्धन दसवीं शताब्दी, अभिनव गुप्त दसवीं शताब्दी जिन्होंने इसका समर्थन किया। फिर मम्मट आगे, फिर रुय्यक जी आगे ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी है, हेमचंद्र का भी बारहवीं शताब्दी रहा। कविनाथ विश्वराज का चौदहवीं शताब्दी और जो पंडित जगन्नाथ का सत्रहवीं ईस्वी जो है वो समय रहा। ये आधुनिक कवियों में कई बार नाम पूछ लिया जाता, पंडित जगन्नाथ है। अब इसको यदि हम पर, देखें कि इसका प्रवर्तन करने वाले का नाम जो है वो आनंदवर्धन है, तो ध्वनि से आनंदवर्धन होता है। यदि आप मधुर संगीत सुनते हो, ध्वनि सारी होती है जो हम आवाज़ निकालते हैं वो भी ध्वनि, लेकिन यहाँ पर हम ध्वनि को एक बार संगीत में लेके चले जाते हैं। यदि हम मधुर मधुर हल्का हल्का संगीत सुनते हैं तो बड़ा आनंद की अनुभूति होती है, तो ध्वनि से आनंदवर्धन होता है। अगर प्रणेता की नाम दे तो हम इसी से याद रख सकते हैं। लेकिन जो हम ये हमारे साथ के साथ अगर हमें आचार्यों को याद रखना है तो देखिए यहाँ पर पहले है हमारा अभिनव गुप्त, दूसरा मम्मट है, तीसरा रुय्यक, चौथा हेमचंद्र, पांचवा विश्वनाथ और छठा जो है वो जगन्नाथ है। अब यहाँ पर इसको हमने क्या, अगर वही ध्वनि कर्कश रूप में खूब जोर जोर से लाउड स्पीकर हो आपको दुख देने लग जाती, तब हमारा कोई किसी पे वस्तु चलता नहीं। फिर कहते हैं कि यहाँ पर देखिए एक ट्रिक के रूप में, एक लाइन के रूप में बना दिया है इसको हमने, अभी मरूं हे विश्व के जगन्नाथ। तभी यूं लगता है कानों में जो फाड़ देने वाली ध्वनि में मरने का या मर जाएंगे इस ध्वनि से, तो तो हमारे मन में से यही निकलती है, अभी मरूं हे विश्व के जगन्नाथ, यानी कि ये भगवान को याद करते हैं फिर तो हम, और इससे हमारे जो है सारे सातों के सातों यहाँ पर आचार्य आ जाते हैं। देख लीजिए इसको, उम्मीद है कि आपको ये भी अच्छी लगी होगी और पसंद आई होगी। अगर किसी को मरू मरू ना अच्छा लगे तो कुछ और बना लो आप अपनी ट्रिक, लेकिन हमें तो यही ठीक लगी भाई, जब कर्कश ध्वनि होती है तो ऐसे ही बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अगली क्या है हमारा, अगला है औचित्य संप्रदाय। औचित्य संप्रदाय की बात करते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक क्षमा प्रार्थी से हाथ बना रखे, सबसे पहले हमारी नज़र इसी पे जाएगी जब हम देखेंगे तो, तो इसी की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर क्या है, औचित्य संप्रदाय के जो प्रतिष्ठाता है यानी कि जिन्होंने औचित्य संप्रदाय दिया वो थे क्षेमेंद्र जी। इनका ग्यारहवीं शताब्दी समय है, इनका ग्यारहवीं ईस्वी। इन्होंने जो है वो भरत, आनंद वर्धन आदि प्राचीन आचार्यों के मत को ग्रहण कर काव्य में औचित्य तत्वों को प्रमुख तत्वों की प्रधानता दी है और कहा है कि औचित्य ही प्रमुख अंगीकार किया है और कहा कि औचित्य ही सबसे श्रेष्ठ है। इसी को प्रतिष्ठित किया इन्होंने। प्रतिष्ठित आएगा, ये तिष्ठित लिखा गया यहाँ पर, पर और लगा लेना, प्रतिष्ठित किया। तो यहाँ पर अगर हम शॉर्ट ट्रिक में देखें इसको तो समा ही उचित है। अगर हम कोई भी बात होते हैं, जब जैसे मान लो छोटे कोई अपराध कर देते हैं तो बड़ों को यही कहते हैं कि भाई क्षमा बड़न को छोद शोभती, छोटन को अपराध, ऐसे बोलते हैं। तो कहते हैं कि क्षमा ही उचित है, यानी कि क्षमा कर देना चाहिए वही उचित है। तो अगर आप ये बात ट्रिक से देखिए, औचित्य संप्रदाय क्षमा एकदम याद रह जाएगा, हमारा आचार्य भी आ गया और उचित औचित्य मतलब उचित, उचित से औचित्य बन जाएगा, तो याद रहेगा ये भी। उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी, मुझे तो बड़ी अच्छी लगी और ये बड़े अच्छे से क्षमा प्रार्थी के हाथ भी दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, याद रहेगा ये देख के पिक्चर भी। आगे बढ़िए, चलिए इससे पहले मैं और आगे बढ़ूँ और ट्रिक बताऊँ, उम्मीद है कि आपने जो है चैनल सब्सक्राइब किया होगा, अपने बंधु बांधवों को भी बताया होगा और वीडियो पूरी देख रहे होगे। मेरी सारी शुभकामनाएं आपके साथ है। भले ही कई दिनों से मेरी इच्छा थी कि अच्छी सी कोई वीडियो डालूँ, बनी भी पड़ी थी, मैंने बना भी रखा था, लेकिन बस थोड़ी सी तबीयत सी ठीक ना होने के कारण नहीं बना पा रही थी। उम्मीद है कि आपको पसंद आ रही होगी।
आप थोड़ा सा अपने कमेंट दे के बता ज़रूर दिया करो कि इसमें आपको क्या अच्छा लगा। अगर कोई आपको चीज़ ख़राब लगी हो तो वो भी बता दियो, आगे सुधार करेंगे इसमें। और चलिए आगे देखते हैं। रस सूत्र के अन्य आचार्य और अन्य विद्वान, ये तो थे मुख्य मुख्य, इसके अलावा कुछ और भी विद्वान हुए हैं जो रस सूत्र जिन्होंने अलग अलग जो है ना रूपों में परिभाषाएं दी है। सबसे पहले नाम आता है भट्टलोलट का, बहुत बार पूछा जाता है पेपरों में भट्टलोलट का, या तो यूं पूछ लिया जाता है इनका सिद्धांत कौन सा था, या यूं पूछ लिया जाता है कि आरोपवाद उपचितवाद किसने दिया था, अक्सर इस प्रकार पूछा जाता है। तो इनका जो सिद्धांत उत्पत्तिवाद है, जिसको आरोपवाद या उपचितवाद की भी संज्ञा दी गई है उत्पत्तिवाद को ही। अगर इसकी शॉर्ट ट्रिक दे तो देखिए भट्टलोलट, ये भट्टलोलट है, एक भट्टनायक है, अलग अलग है, वो आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। और इनका ना जो है वो सिद्धांत क्या है यहाँ पर, उत्पत्तिवाद, आरोपवाद या उपचितवाद। अब यहाँ पर उत्पत्तिवाद को हम ले लें, उत्पत्तिवाद रहेगा तो आलो आरोप भी रह जाएगा, उपचितवाद भी रह जाएगा याद। अब यहाँ पर भट्टलोलट बी एच ए हमने रेड रेड किया हुआ है, तो इसको हमने लिया भट भालू बना दिया है। भालू देखिए, एक भालू ने तीर सा भी ले रखा है हाथ में, बड़ा पसंद आ रहा होगा आपको और ये याद रहेगा आपको इसको देख के। तो यहाँ पर भालू आ गया हमारा पहले तो। दूसरा जो है हमारा भट्टलोलट का आरोपवाद है, पहला हमने उत्पत्तिवाद किया, आरोप और उपचितवाद रह जाएगा याद। तो उसके बाद ये देखिए अगला है हमारा भट्टलोलट और ये है हमारा आरोपवाद। अब यहाँ पर हमने भट्टलोलट का तो बी एच एल तो ले ही लिया, उसके बाद हमने यहाँ पर आ ले लिया भाला, भालू भाला फेंक रहा है यूं मान लो आप। तो दोनों चीज़ जब याद करोगे तो आप भालू और भाला जरूर याद रहेगा, और वो याद करोगे तो जरूर जोड़ पाओगे आप कि ये भट्टलोलट का उत्पत्तिवाद है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी और हमारा भालू और ये भाला भी बड़ा अच्छा सा पसंद आया होगा। और आगे बढ़िए, अब अगला देख लेते हैं, अगला क्या है। अगला रस सूत्र का दूसरा अन्य आचार्य या विद्वान जो है वो कौन सा है। अगला हमारा विद्वान है शंकुक। शंकुक के सिद्धांत का नाम है अनुमितिवाद। अनुमितिवाद मतलब अनुमान लगाना, हम यूं ले लें शंकुक। अब यहाँ पर नौवीं शताब्दी शॉर्ट ट्रिक देखिए, शंकुक का अनुमितिवाद यानी कि शंका में ही अनुमान लगा। जब हमें किसी चीज़ की शंका होती है तभी हम अनुमान लगाते हैं, हम कहते हैं ये हो सकता है, ये हो सकता है। अब यहाँ पर एक पिक डाली है मैंने हमारे नायकों की कुछ की। अब यहाँ पर हमें दो तीन दिख रहे, कभी तो अक्षय कुमार जी दिख रहे हैं, कभी शाहरुख खान जी दिख रहे हैं, फिर उनके बीच में से आके कहीं ऋतिक रोशन जी दिख रहे हैं। तो हम जो सबसे पहले दिखती है हम उसका अनुमान लगा के उसी का नाम लेते हैं, जबकि यहाँ तीन हैं। तो जब शंका होती है हमारे मन में तभी तो अनुमान लगाएंगे, दो तो फिर भी दिख रहे, तीसरे की तो शंका काफ़ी बड़ी रहती है, तो हम सोचते हैं वो हो सकता है, वो हो सकता है। तो यानी कि शंका जब होती है तभी अनुमान लगाया जाता है, तो शंका में ही अनुमान लगता है। अगर ये बात याद रखोगे तो शंकु का अनुमिति या अनुमितिवाद जो है, अनुमिति का मतलब अनुमान लगाना ही है यहाँ पे, वो ये इनका था। ये उम्मीद है ये भी ट्रिक अच्छी लगी होगी आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
रससूत्र के अन्य आचार्य या विद्वानों की यदि हम बात करें तो अगला हमारा विद्वान है भट्टनायक। नायक का मतलब तो आपको पता ही है, नायक मतलब नायक होता है, हीरो होता है। इनका सिद्धांत था भुक्तिवाद, जिसका दूसरा नाम है भोगवाद, और एक दूसरा सिद्धांत था इनका साधारणीकरण। तो भुक्तिवाद यानी कि भोगना, यूं मान के ले ले हम, साधारणीकरण मतलब सीधा सरल बना देना। तो जब नायक, यहाँ पर देखिए हमने दिया है नायक भोग यानी कि भुक्ति कर साधारण हो जाता है। जब कोई भी नायक, कोई भी हीरो जब होता है जिसको हम आदर्श मानते हैं, जो भोग पे उतर आता है तो वह एक साधारण व्यक्ति बन जाता है, उसका नायक तो जो है वो इतना नहीं रहता। यहाँ पर हमने एक फिल्म की यहाँ पर एक पिक ली है, आपने देखा होगा, यहाँ अनिल कपूर जी नायक फिल्म का ही है, अमरीश पुरी जी दिखाई दे रहे हैं। तो मुख्य एक साधारण आदमी किस प्रकार जो है वो मुख्यमंत्री बन जाता है, एक मुख्यमंत्री जो भोगी होता है तो किस प्रकार वो एक साधारण व्यक्ति बन जाता है। तो इसी यही दिखाया है इसमें। तो उम्मीद है ये ट्रिक भी आपको पसंद आई होगी, नायक भोग भुक्ति साधारण। उसके बाद आगे बढ़िए, अगला देखते हैं अगला कौन सी है। अगली हमारे रससूत्र के अन्य आचार्य का नाम यदि हम ले तो अभिनव गुप्त है, और अभिनव गुप्त का यदि था तो अभिव्यक्तिवाद है। इसमें तो ज़्यादा ट्रिक की जरूरत ही नहीं पड़ती है क्योंकि अभी अभी दोनों लिए गए हैं साथ, अभिनव गुप्ता अभिव्यक्तिवाद, ये तो वैसे भी याद रह जाता है, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई विशेष ट्रिक की आवश्यकता है। तो इस प्रकार ये हमारे विभिन्न आचार्य थे जिनका हमने एक शॉर्ट ट्रिक के रूप में आपके सामने प्रस्तुत किया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब करें और अपनी शुभकामनाएं भेजते रहिए ताकि हम आगे बढ़ते रहे। धन्यवाद।